अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Neem Tel के बारे में। इस Neem Tel के फ़ायदे क्या हैं, क्या नुकसान है, कैसे यूज़ करना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए, ये जो Neem Tel है ये बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, जैसे कि baidyanath हो गई, Dabur हो गई, बड़ी-बड़ी कंपनियां इसको बनाती हैं। और भी बहुत सारी जो कंपनियां हैं वो इस Neem Tel को बनाती हैं, तो आप चाहें तो किसी भी कंपनी का ले सकते हो। अब इसको खरीदना कहाँ से है, तो देखिए जो भी लोकल आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से खरीद सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो डिस्काउंट के साथ। तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप जो है इसको घर बैठे-बैठे भी मंगा सकते हो। अब देखिए इंग्रेडिएंट के बारे में बात करें तो इसमें नीम ही है। नीम से जो है ये तेल तैयार किया गया है और 100% नेचुरल होता है। अब हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। तो देखिए स्किन प्रॉब्लम, अगर आपको कोई स्किन में प्रॉब्लम है या फिर चर्म रोग हम बोल सकते हैं, तो चर्म रोगों में आपने सुना भी होगा कि नीम काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। आपको कोई भी स्किन में इन्फेक्शन हो गया हो या फिर दांत खाज खुजली हो, एक्जिमा हो, सोराइसिस हो, सभी कंडीशन में आप इसको यूज़ कर सकते हो और एक बार लगाकर देख सकते हो। इसके अलावा ये जो है मॉइस्चराइज़र का काम भी करता है, मतलब आपकी जो स्किन है उसमें नमी भी बरकरार रखता है, जिससे कि आपकी स्किन जो है सॉफ्ट रहती है। और देखिए इससे अगर आप मसाज करते हो तो हड्डियां भी जो हैं आपकी मजबूत होती हैं। इसके अलावा ये Neem Tel आपके बालों के लिए काफ़ी अच्छा है, आपके बालों को ये मजबूत करता है। और कोई डैंड्रफ है, रूसी है या फिर जुएं हो गए हैं तो जुएं को भी ये मारता है Neem Tel. इसके अलावा अगर आपको जो आपका सर है, स्कैल्प है, उसमें खुजली होती है तो उसमें भी फ़ायदा करता है। और देखिए अगर आपके फेस पर जो है एकने पिंपल्स हैं तो उस पर अगर ये लगाओगे तो एकने पिंपल्स भी आपके ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आपको कोई कीड़ा काटता है या फिर मच्छर काटता है तो उस पर भी लगा सकते हो। आपने देखा होगा अगर कोई भी कीड़ा काट ले तो आपका जो वो एरिया होता है वो थोड़ा सा सूज जाता है, फूला फूला दिखता है, तो इस कंडीशन में आप इसको यूज़ कर सकते हो। और जैसे कि फोड़े फुंसी उसमें यूज़ कर सकते हो। अगर आपको सर दर्द हो रहा है तो उसमें भी आराम मिलता है अगर आप इससे मसाज करोगे तो। इसके अलावा अगर आपके दांतों में कीड़े लग गए हैं या सड़ रहे हैं आपके दांत, या कोई मसूड़ों में प्रॉब्लम है तो इससे थोड़ी सी मसाज करिए। मसाज करोगे, मसाज करने के बाद कुल्ला कर लीजिए, इसको अंदर नहीं लेना है, तो उस कंडीशन में भी ये फ़ायदेमंद होता है। और इसकी प्रॉपर्टीज़ होती है एंटी बैक्टीरियल, anti-aging और एंटीसेप्टिक इसकी प्रॉपर्टीज़ होती है Neem Tel की। तो देखा आपने कितने सारे फ़ायदे हैं Neem Tel के, ख़ास तौर से आपकी स्किन के लिए तो काफ़ी अच्छा होता है ये Neem Tel. अब इसको यूज़ कैसे करना है तो देखिए एक दिन में आप इसको 2 बार तक यूज़ कर सकते हो।
और आपको अगर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो एक दिन में केवल एक बार भी यूज़ करके देख सकते हो और ख़ास तौर से रात में यूज़ करें तो बेहतर रहेगा। जैसे कि आप बालों में यूज़ कर रहे हैं तो रात में जो है इसको बालों में लगा लें और सुबह अपने बाल धो लें तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आपके बाल काफ़ी मजबूत हो जाएंगे। कोई डेंड्रफ वगैरह है तो वो भी चली जाएगी कुछ दिनों में। इसके अलावा फेस पर भी रात में लगाकर आप देख सकते हो, अगर आपको पिंपल्स वगैरह हैं, एकने हैं तो रात में जो है इसको सोने से पहले, सोने से करीब जो है आधा एक घंटे पहले लगा लें और सुबह जो है फेस धो लें। इस प्रकार से इसको यूज़ कर सकते हैं। और कहीं पर भी स्किन में प्रॉब्लम है उसमें जो है आप लगा कर देख सकते हैं। अब देखिए मेल फीमेल सभी यूज़ कर सकते हैं, बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा छोटे बच्चों को यूज़ जो है नहीं करना है। कम से कम एक साल से बड़ा बच्चा हो या फिर डॉक्टर से सलाह करें। अब देखिए साइड इफेक्ट इसका कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ रेडनेस जैसा लगता है, इसको लगाने के बाद कुछ इरिटेशन होता है तो आप इसको लगाना बंद कर सकते हैं। तो देखिए ये जो Neem Tel है ये जो है आपके एक्सटर्नल यूज़ के लिए है, मतलब बाहरी यूज़ के लिए, इसको जो है अंदर नहीं लेना है, मतलब इसको पीना नहीं है, खाना नहीं है। अब देखिए कोई भी तेल इसमें मिक्स करके लगा सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल लगा सकते हैं, इसको मिक्स कर सकते हैं किसी भी तेल में, क्योंकि ये जो Neem Tel है काफ़ी थिक होता है, काफ़ी जो है इसकी थिकनेस होती है, काफ़ी गाढ़ा होता है, तो बिल्कुल आप इसमें मिक्स कर सकते हैं, जैसे कि कोकोनट का ऑयल। लेकिन अगर नारियल का जो तेल होता है उससे कोई एलर्जी है तो मिक्स ना करें। आप एक बार जो है इसको प्लेन लगाकर देखें और अगर आपको कुछ ऐसा लगता है कि उतना फ़ायदा नहीं मिल रहा है तो फिर जो है आप नारियल का तेल मिक्स करें, बाकी कोई दूसरा तेल में मिक्स करने के लिए सलाह नहीं दूंगा। आप कब तक यूज़ करना है तो डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम पर। आप इसको एक से तीन महीने तक यूज़ करके देखें और रिजल्ट के बारे में बात करें तो एक महीने यूज़ करिए, एक महीने में आपको काफ़ी फ़ायदा नज़र आएगा। और ये कि नेचुरल जो है ऑयल है तो इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है, आप इसको यूज़ करके देख सकते हो। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आपको कोई स्किन की प्रॉब्लम है, चर्म रोग है, तो केवल Neem Tel से काम नहीं चलेगा। उस कंडीशन में आपको मेडिसिन भी खानी पड़ती हैं, जो कि आपको डॉक्टर बताएंगे, डर्मेटोलॉजिस्ट। तो आप डर्मेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट करें तो बेहतर रहेगा, अगर कोई ज़्यादा बीमारी है तो। और छोटी मोटी बीमारियां हैं तो ये Neem Tel से ठीक हो जाएगी। और इसके अलावा आप हाइजीनिक रहिए, मतलब साफ़ सफाई से रहिए, तो बहुत सारी जो स्किन की प्रॉब्लम है अगर आप साफ़ सफाई से रहोगे तो वो नहीं होगी। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है। उम्मीद करता हूँ Neem Tel के बारे में काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा। और इस टाइप से अगर आपको और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge4 care.